हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका टारगेट एसएससी 2020 में। आज हम डिस्कस करेंगे 40 एरर्स के बारे में। तो 100% यहाँ से आपके ग्रामर के 40 रूल्स भी क्लियर होने वाले हैं। तो वीडियो इंपॉर्टेंट आपके लिए, अगर आपका टारगेट जो है इंग्लिश सेक्शन में 80 प्लस का है या फिर जो ड्रीम है STENOGRAPHER बनने का है। तो वीडियो बात करते हैं आज का एरर नंबर फर्स्ट। वीडियो को आपको एक प्रैक्टिस की तरह देखना है, यानी आपको देखना है कि इस वीडियो में जितने भी मैं एरर कराऊंगा 40, उसमें से आपके कितने राइट हैं। उसके बाद अपना स्कोर मुझे कमेंट करके आपको बताना है। तो आज का एरर नंबर फर्स्ट ये है, Paradise Lost is a epic poem. हमें बताना 1 2 3 4 कौन से पार्ट में एरर है। तो एरर की बात करें तो एरर यहाँ पे देखिए एपिक, एपिक को आप जब प्रोनाउंसिएशन आप एपिक का करोगे तो वॉवेल का साउंड यहाँ पे आएगा एपिक, ठीक है। कैसे लिखोगे एपिक, और एपिक यानी ए हमारा क्या है, एक वॉवेल है, और वॉवेल का जब भी साउंड आता है तो उसमें हम आर्टिकल कौन सा यूज करते हैं, एन का यूज करते हैं, और कॉन्सोनेंट का साउंड आता है तो हम ए का यूज करते हैं। तो यहाँ पे ए आर्टिकल गलत है, ए की जगह में एन का यूज करना है, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड में हमारा एरर हो जाएगा, एन एपिक यहाँ पे राइट हो जाएगा। Error number second, after toiling very hardly over a long period of time he found that he had made no profit at all. After toiling very hardly, toiling मतलब मेहनत, काफ़ी मेहनत करने के बाद, ठीक है, पूरे एक लंबे टाइम तक काफ़ी मेहनत करने के बाद उसने पाया कि उसे जो है कोई भी प्रॉफिट नहीं हुआ था इस सबसे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वेरी मेहनत करने के बाद, बहुत मेहनत करने के बाद, यानी मेहनत यहाँ पे हार्डली, हार्डली हमारा एक नेगेटिव वर्ड है जिसका मतलब होता है मुश्किल से, या फिर आप इसे नॉट के उसमें भी इक्वल ले सकते हो, बट यहाँ पे काफ़ी मेहनत का यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। तो टॉयलिंग बहुत हार्ड यानी कठिन परिश्रम, तो कठिन के लिए हमें यूज़ करना पड़ेगा H A R D hard का, ना कि हार्डली का, ठीक है। हार्डली मुश्किल से होता है और हार्ड हमारा कठोर या कठिन आप कह सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक है, हार्डली की जगह हार्ड यूज़ करना पड़ेगा। थर्ड बात करते हैं, एक्सक्यूज मी इंटरप्टिंग यू, ठीक है, एक्सक्यूज मी मुझे माफ़ करना, इंटरप्टिंग you तो मैं इंटरप्ट करने के लिए, तो यहाँ पे देखिए मीनिंगफुल सेंटेंस नहीं है, अगर इसे मीनिंगफुल बनाना है तो यहाँ पे हमें थर्ड वाले में इसके बाद हम यूज़ कर दो यहाँ पे फॉर का, excuse me for, excuse me for interrupting you, right हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक है। यहाँ पे देखिए सेकंड में भी हो सकता है कि मी के बाद आप फोर को ऐड कर लो, तो यहाँ पे वो आपका डिपेंड करता है एग्जामिनर के ऊपर कि उन्होंने कौन से पार्ट में एरर किया है। बट यहाँ पे क्या आएगा, इसे राइट करना पड़ेगा excuse me for interrupting you, यहाँ पे फोर हमें ऐड करना पड़ेगा, तो पार्ट थर्ड को आप ले सकते हो कि एरर हो जाएगा। बात करते हैं फोर्थ वाला, at this time of the year the mountains are usually covered with white, ठीक है, at this time of the year the mountains are usually covered with ice, हमें बताना 1 2 3 4 कौन से पार्ट में एरर है। जब भी देखिए यहाँ पे बात करेंगे at this time of the year का, यहाँ पे इसकी जगह आप यूज़ कर दो ड्यूरिंग दिस टाइम, यानी इस टाइम पे क्या होता है, क्योंकि उस टाइम की बात कर रहा था कि इस टाइम पे अक्सर क्या होता है कि जो माउंटेन्स होते हैं वो बर्फ़ से पूरी तरह क्या होते हैं, ढके होते हैं। तो यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे ड्यूरिंग दिस टाइम, यानी एट दिस टाइम यूज़ नहीं करना पड़ेगा, उसके लिए ड्यूरिंग यूज़ करना पड़ेगा। During this time the mountains are usually covered with ice, यानी ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक हो जाएगा और ड्यूरिंग यूज करना पड़ेगा।
ठीक है, बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ वाला। फिफ्थ क्या बोलता है, one of my friends are an I S officer. One of my friends यानी उसके दोस्तों में से एक क्या है, आई एस ऑफिसर है, ठीक है। तो उसके दोस्तों में से एक, यानी यहाँ पे आ जाएगा हमारा वन ऑफ के बाद हमारा नाउन तो आ जाएगा प्लूरल, क्योंकि बहुत सारे दोस्त हैं उनमें से बात कर रहा है। और यहाँ फाइनली एक की बात करता है तो हमारा वर्ब क्या होता है, सिंगुलर। तो यहाँ पे आर नहीं आएगा, आर की जगह क्या आ जाएगा, इज आ जाएगा। One of my friends is an I S officer. Option number B में मिस्टेक है, आर की जगह आप इज राइट करना। सिक्स एरर नंबर सिक्स क्या कहता है, Shakespeare had written many plays as well as some poetries. Shakespeare has written, Shakespeare ने ठीक है बहुत सारी जो प्लेज के साथ साथ उन्होंने कुछ पोएट्री भी उन्होंने लिखी हुई है, ठीक है, वो लिख चुके हैं। तो यहाँ पे बताना एरर वन टू थ्री फोर कौन से पार्ट में एरर है। देखिए एक वहाँ पे होता है सीनरी, सीनरी होता है, मशीनरी नॉलेज होता है, स्टोन होता है, इक्विपमेंट होता है, मिसचीप होता है, ये सब वर्ड क्या होता है, अनकाउंटेबल नाउन होते हैं। उसी में हमारा पोएट्री भी आता है जो कि हमारा अनकाउंटेबल है, और अनकाउंटेबल है तो इनमें हम या तो एस यूज करते हैं ना ही हम ई एस यूज करते हैं। तो ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक हो जाएगा, पोएट्रीज नहीं आएगा, पोएट्री की जगह आप यूज़ करो, पोएट्रीज की जगह यूज़ करो पोएट्री का, ठीक है। एरर नंबर सेवन, कोई भी एरर में अगर डाउट होता है तो उस चीज़ को वहाँ पे कमेंट में पूछना, वहाँ पे मैं एक्सप्लेन कर दूंगा उस चीज़ को अच्छे से। सेवेंथ एरर नंबर सेवेंथ आज का क्या कहता है, neither of the girls were willing to accept the proposal. Proposal बताना वन टू थ्री फोर कौन से पार्ट में। अभी हमने इससे पहले एक सेंटेंस यहाँ पे किया था एरर, ये देखिए वन ऑफ द फ्रेंड्स वाला, ऐसे हमारा यही है, each of, one of, every of, either of, neither of के साथ हमारा जो नाउन होता है वो तो हमारा क्या होता है, प्लूरल होता है, बट जब हम वर्ब यूज़ करते हैं वो क्या यूज़ करते हैं, सिंगुलर यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे वर नहीं बल्कि क्या यूज होगा, वॉच का यूज होगा। तो neither of the girls was willing to accept the proposal right हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी में मिस्टेक है, वर की जगह आप यूज़ करो वॉच का, ठीक है। एट नंबर का हमारा एरर क्या बोलता है, एन इंटरेस्टिंग, ठीक है, an interesting book, sorry a interesting book, ठीक है, हिंट मैं दे चुका हूँ। A interesting book a tale of two cities was written by Alexander Dumas, ठीक है, बताना कौन से पार्ट में एरर है, one two three four. A interesting book, ठीक है, वॉबिल वाली जो मिस्टेक अभी मैंने बताया था, एपिक वाला जो अभी एरर बताया था, वैसे हमारा इंटरेस्टिंग को कैसे लिखोगे, ई एन इंटरेस्टिंग ऐसे लिखोगे ना, ई एन, यानी हमारा जो साउंड आ रहा है किसका आ रहा है, वॉबिल का आ रहा है, ये हमारा वॉबिल होता है, वॉबिल से पहले आर्टिकल यूज करते हैं एन का, ना कि ए का, तो ये राइट हो जाएगा an interesting book. Option number one में मिस्टेक है, आर्टिकल ए की जगह एन का यूज करना है।
नाइन बात करते हैं, I worked as medical representative for eight months. मैंने काम किया था एक मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव की तरह आठ महीने के लिए। आठ महीने के लिए मैंने एक मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव की तरह काम किया था। अगर इसे मीनिंगफुल बनाएं तो ऑप्शन नंबर बी में हम क्या करेंगे, आर्टिकल ए हमें ऐड करना पड़ेगा एज ए मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव तरह। एक मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव की तरह मैंने जो है आठ महीने काम किया था, तो ऑप्शन नंबर बी में मिस्टेक है। एज के बाद हमें यूज़ करना है आर्टिकल ए का, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा रॉन्ग हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात आपको बताना चाहता हूँ। आप में से कोई भी अगर नए हो या चैनल पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो एरर की, इससे पहले भी और भी वीडियो मैं बना चुका हूँ, तो प्लेलिस्ट में जाकर एरर की सभी वीडियो देखना, वहाँ से आपके एरर जो है एग्जाम तक मैं इतनी वीडियो करा दूंगा कि आपके एग्जाम तक जो है एरर यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे पूरे डाउट। ठीक है, तो यहाँ पे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम या Facebook तीनों पे आपको टारगेट एसएससी 2020 करके पेज है, तो वहाँ पे तीनों पे आप कोई भी डाउट होता है तो पूछ सकते हो। टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करना, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी मैं पीडीएफ जो भी मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है तो वो पीडीएफ मैं यहाँ पे यहाँ पे देता हूँ टेलीग्राम पेज पे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। टेलीग्राम पेज को जरूर ज्वाइन करना ग्रुप को, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी इंस्टाग्राम पे भी आपको मैसेज जो भी डाउट होता है वो कर सकते हो, Facebook पे भी आप कर सकते हो, तो जो भी डाउट है यहाँ पे आप तीन तीनों में से कहीं भी आप पूछ सकते हो मुझसे। बात करते हैं आगे बात करते हैं ten, question number ten, error number ten क्या कहता है, many a man have to have come to India from Bangladesh live here permanently. बहुत सारे कुछ जो लोग हैं बांग्ला इंडिया से, ठीक है, बांग्लादेश से इंडिया आ रहे हैं रहने के लिए परमानेंटली, तो यहाँ पे क्या करना है, मैनी आपको पता है कि मैनी हमारा क्या होता है, प्लूरल होता है, तो वह भी हमारा प्लूरल आना चाहिए। बट अगर मैनी के बाद आर्टिकल या तो ए यूज़ करता है या एन, ए और एन हमारा डिपेंड करता है, उसके बाद हमारा मैन है, तो मैन का साउंड हमारा कैसा आता है, कॉन्सोनेंट का, तो इसलिए उन्होंने ए यूज़ करा है। ठीक है, अब ये ए और एन यूज़ करते हैं तो ये हमारा क्या बनाता है, सिंगुलर बना देता है। ए और एन का मतलब क्या हो गया, एक की बात कर रहा है एक टाइप से, तो ये क्या हो गया, सिंगुलर हो गया। अब सिंगुलर हो गया तो इसके साथ वर्ब भी हमारा क्या यूज़ करना पड़ेगा, सिंगुलर यूज़ करना पड़ेगा। तो many a man has come to India from Bangladesh. ठीक है, क्लियर है, इस चीज़ को देख लेना यहाँ पे। मैनी के बाद अगर ए और एन का यूज़ करता है तो वो बना देगा उससे सिंगुलर, और वर्ब भी उसके साथ क्या आना चाहिए, फिर सिंगुलर। तो हैव की जगह हैज आएगा, देन ऑप्शन नंबर बी में मिस्टेक हो जाएगा। एरर नंबर इलेवन क्या कहता है, our football team comprises of eleven skilled players. बताना वन टू थ्री फोर कौन से पार्ट में रह रहा है। हमारी जो फुटबॉल टीम है वो बनी हुई है ग्यारह प्लेयर से, जो परफेक्ट है, स्किल है, ठीक है, दक्ष खिलाड़ियों से, ठीक है। तो यहाँ पे देखने क्या आएगा, कंप्राइजेस, कंप्राइजेस के साथ जो है ऑफ यूज़ नहीं करते, क्योंकि कंप्राइजेस का मीनिंग आप कह सकते हो क्या होता है, कंसिस्ट ऑफ, ठीक है, कंसिस्ट ऑफ भी को क्या बोलोगे आप, कंप्राइजेस, यानी ऑफ एक टाइप से इसी में पहले से इंक्लूड है, यानी ठीक है, ऑफ अगर हम इसके साथ ऐड करते हैं तो एक टाइप से क्या हो जाएगा, सुपरफ्लुअस हो जाएगा, जो कि हमारा रॉन्ग हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी में मिस्टेक, ऑफ को हटा देना।
बात करते हैं twelve, knowledge and wisdom makes an individual truly complete and self assured. Option number one two three four कौन से पार्ट में एरर बताना है। देखिए नॉलेज एंड विस्डम, नॉलेज हो गया एक ये हो गया, एंड विस्डम दोनों की बात करा है यानी दो हो गए, सब्जेक्ट हमारा प्लूरल हो गया, तो यहाँ पे मेक्स क्या है सिंगुलर है, तो इसे क्या करना पड़ेगा मैं प्लूरल करना पड़ेगा, तो यहाँ पे क्या आएगा मेक्स की जगह आप यूज़ करोगे इसका मेक का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक है, हमें मेक्स नहीं बल्कि मेक यूज करना है क्योंकि वो नॉलेज की भी बात कर रहा है और विजडम की भी बात कर रहा है, ठीक है। Error number thirteen, one of the boys who always give the correct answer is Samuel. उन लड़कों में से एक जो हमेशा क्या करता है राइट आंसर देता है वो कौन है, सैमुअल है। तो किसी एक वन ऑफ द बॉयज, ठीक है, plural noun singular verb, verb कहाँ है गिव, ठीक है, गिव हमारा क्या है प्लूरल, हमें क्या यूज करना है सिंगुलर, यानी क्या आ जाएगा यहाँ पे गिफ्ट्स आ जाएगा, क्योंकि करेक्ट आंसर उन सब में से कोई एक दे रहा है, तो यहाँ पे एक दे रहा है तो इसका मतलब सिंगुलर यूज करना पड़ेगा, तो गिव नहीं बल्कि गिफ्ट्स आएगा, तो ऑप्शन नंबर बी में मिस्टेक हो जाएगा। सेकंड पार्ट में क्या आएगा, गिव की जगह गिफ्ट्स यूज करना है। Fourteen, error number fourteen, it is high time we renovate our old house. Option number one two three four कौन से पार्ट में एरर बताना। इट इज़ हाई टाइम भी आ सकता है या फिर इट इज़ टाइम भी आता है। इसका रूल क्या आता है, जब भी इट इज़ टाइम या इट इज़ हाई टाइम बात करेगा तो वो सेंटेंस हमारा पास्ट के इंडेफिनिट हो गया, यानी वहाँ पे यूज़ करना है वर्ब की सेकंड फॉर्म का, वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज़ करना है। तो यहाँ पे रेनोवेट के यानी की जगह क्या यूज करना है, रेनोवेटेड, क्या है रेनोवेटेड यूज़ करना पड़ेगा। इट इज़ टाइम और इट इज़ हाई टाइम का रूल ये कहता है कि इसके साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी में रेनोवेट की जगह रेनोवेटेड यूज़ करना, ठीक है, रेनोवेटेड। फिफ्टीन बात करते हैं error number fifteen, headmaster has instructed the teachers to follow the rules of the call school, ठीक है, headmaster has instructed the teachers to follow the rules of the college school. Option number one two three four कौन से पार्ट में एरर बताना है। तो हेडमास्टर ने टीचर को इंस्ट्रक्ट दिया कि वो रूल को फॉलो करें, जो भी स्कूल के रूल्स हैं उन्हें फॉलो करने को। तो यहाँ पे हेडमास्टर तो एक ही होता है, यानी एक ही होता है, इसका मतलब डेफिनेट है कि जो हेडमास्टर है वो हमें जानते हैं उस चीज़ को, ठीक है। तो हेडमास्टर स्कूल का एक ही होता है, यानी डेफिनेट हो गया हेडमास्टर। तो यह डेफिनेट होगा तो इसकी जगह हमें क्या यूज़ करना पड़ेगा, आर्टिकल दा का यूज़ करना पड़ेगा। टीचर होता तो टीचर का हमें डेफिनेट नहीं होता, क्योंकि टीचर अब वो उस इसलिए यहाँ पे देखिए दा यूज़ किया है क्योंकि वो उसी स्कूल के सभी टीचर की बात कर रहा है, तो इसलिए ये भी डेफिनेट हो गया कि वो आ, जो स्कूल है उसके टीचर की बात कर रहा है, ठीक है। तो ये टीचर और स्कूलों के भी होते हैं, तो यहाँ पे डेफिनेट इसलिए दा यूज़ करा है टीचर। तो ऐसे हेडमास्टर भी उस स्कूल का कौन होगा, एक ही होगा, तो वही उस उन टीचरों को क्या करेगा, इंस्ट्रक्ट करेगा, तो हेडमास्टर भी हमारा क्या हो गया, डेफिनेट हो गया, तो इसलिए आर्टिकल दा का यूज़ करना पड़ेगा। तो द हेडमास्टर हमारा राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन।
Sixteen, error number 16, the first inning of the match was very sensation, sensational. Okay, 1 2 3 4 error बताना कौन से पार्ट में। द फर्स्ट इनिंग, जो पहली पारी है मैच की, वो काफ़ी जो है सेंसेशनल, सेंसेशनल थी, सेंसेशनल थी। तो बताना 1 2 3 4 कौन से पार्ट में रह रहा है। देखिए इनिंग यूज़ नहीं करते कभी भी, क्या यूज़ करते हैं, इनिंग्स यूज़ करते हैं। अब हमारा सेंस हमारा सिंगुलर हो या प्लूरल हो, दोनों फॉर्म में हमें इनिंग्स यूज़ करना है, ना कि इनिंग यूज़ करना है। तो यहाँ पे क्या आएगा, इनिंग्स आएगा, ना कि इनिंग। जैसे समन्स होता है, मीजल्स होता है, मैथमेटिक्स, कुछ ऐसे नाउन होते हैं जो दिखने में हमें प्लूरल लगते हैं बट उनका मीनिंग क्या होता है, सिंगुलर होता है, ठीक है। तो इनिंग्स भी उनमें से एक हो गया, एस लगा होता है पहले से, यानी इनिंग्स वाला हमारा राइट होता है, ना कि इनिंग। तो ऑप्शन नंबर 1 में मिस्टेक है, इनिंग में एस ऐड कर लेना। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्या कहता है, how long it takes to travel from Chennai to Trichy by train. देखिए क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क लगा है तो हाउ से स्टार्ट हो गया, ठीक है, हाउ से स्टार्ट हो गया, ठीक है, डब्ल्यू एच वर्ड से या फिर हाउ से स्टार्ट हो गया। उसके तुरंत बाद हमें क्या चाहिए होता है, वर्ब चाहिए होता है, ऑक्सिलरी वर्ब यहाँ पे चाहिए हमें। ऑक्सिलरी वर्ब है, how long के बाद क्या करना पड़ेगा हमें, इट टेक्स की जगह हमें करना पड़ेगा डज इट टेक। क्या करना पड़ेगा, डज इट टेक, यानी ऑक्सिलरी वर्ब यूज करना पड़ेगा हाउ के बाद। क्यों, क्योंकि ये क्वेश्चन मार्क हो गया। तो ऑप्शन नंबर 1 में मिस्टेक है, राइट हो जाएगा how long does it take to travel from Chennai to Trichy. Eighteen, 18 की बात करें तो one should respect the religious, religions of others as much as his own, ठीक है। तो हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए कि दूसरे धर्मों के अलावा, खुद के धर्मों के अलावा, खुद के अलावा दूसरे धर्मों के भी हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो ये वो कह रहा है। तो यहाँ पे देखिए हिज हमारा पॉजिटिव प्रोनाउन है और स्टार्ट हुआ है वन, तो वन का ही यहाँ पे पॉजिटिव प्रोनाउन यूज होगा। क्या होगा, वन का पॉजिटिव प्रोनाउन क्या होता है, वंस होता है। हिज हमारा तब होता है जब यहाँ पे ही स्टार्ट होता है, ठीक है। तो वन से स्टार्ट है तो वन का आगे पॉजिटिव प्रोनाउन यूज करना पड़ेगा वंस। ऑप्शन नंबर थर्ड में हमारा मिस्टेक हो जाएगा, हिज की जगह वंस यूज करना। On a holiday I prefer reading story books than visiting my friends. I, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए प्रीफर वर्ड आया है, प्रीफर, ठीक है, प्रीफर। इसके अलावा मैं और एग्जांपल देता हूँ, जैसे हमारा जूनियर भी आता है, सीनियर भी आता है, उसी में हमारा प्रीफर भी आता है। तो इसके बाद हमें प्रीपोजिशन का यूज़ करना पड़ता है टू का, ना कि देन का, ठीक है। कंपेयर करने के लिए करते हैं, तो कंपेयर करने के लिए जैसे सीनियर है जूनियर है तो वहाँ पे कंपेयर होता है, कंपेरिजन होता है, तो इसलिए हम देन यूज़ करते हैं, बट देन हमारा गलत है। कभी भी हमेशा हमें प्रीफर जूनियर सीनियर, ठीक है, इनके साथ हमेशा, इनके बाद हमेशा प्रीपोजिशन टू का यूज़ करना है, ना कि देन का। तो ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक है, देन की जगह आप टू का यूज़ करना है। 20 में करा चुका हूँ, इससे पहले रिपीट हो गया फिर से, ठीक है। बात करते हैं 21, 21 क्या आएगा, I was laying down when the door bell rang.
I was laying down when the door bell rang. तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर बी में बहुत ज़्यादा इसको मैं एक वीडियो में बना बता चुका हूँ, तो वो वीडियो आप ज़रूर देखना और इसके ऊपर एक और वीडियो मैं बना दूंगा तो वहाँ पे इस चीज़ को क्लियर कर दूंगा कि ले और लाई में क्या डिफरेंस है, ठीक है। यहाँ पे फिलहाल आ गया हमारा लेइंग नहीं बल्कि यहाँ पे आ जाएगा हमारा लाइंग, ठीक है। ले क्या होता है, लाई क्या होता है, फिर लेड क्या होता है, लेन क्या होता है, तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहता है तीनों में। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी में होगा lying, N Y I N G, खुद को एक फ्लैट पोजीशन में रखना, तो ये होता है lying, N Y I N G. तो ऑप्शन नंबर बी में लेइंग की जगह लाइंग आएगा, L Y I N G. 22, water contamination has become more serious since chemist have begun to use new substances. Option 1 2 3 4 कौन से पार्ट में मिस्टेक है? Water contamination has become more serious since chemist have begun to use new substances. देखिए बिगिन के बाद हमें जीरेंट का यूज़ करना होता है, बिगिन के बाद हम यूज़ करते हैं जीरेंट का, ना कि इन्फिनेटिव का। टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ नहीं करते, किसका यूज़ करते हैं, जीरेंट का यूज़ करते हैं। जीरेंट का यूज़ मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G. तो यहाँ पे क्या आएगा, टू यूज़ नहीं आ जाएगा, क्या आ जाएगा, यूजिंग आएगा। ऑप्शन नंबर 2 में मिस्टेक है, have begin के बाद हमें यूज़ करना है यूजिंग का, ठीक है। तो यहाँ पे राइट हो जाएगा since chemist have begin begun using new substances. Option number B में टू यूज की जगह यूजिंग यूज करना। 23, due to inflation the cost of living escalated in the past last 1 year. Due to inflation, inflation के कारण, यानी एक पास्ट की बात हो गया, द कॉस्ट ऑफ लिविंग, जो कॉस्ट ऑफ लिविंग थी वो एक्सकेलेट हो रही है लास्ट 1 ईयर में, क्या हुई वो एक्सकेलेटेड हुई है, हो चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पे जब भी देखिए पास्ट से हमारा जा रहा है प्रेजेंट में, ठीक है, तो पास्ट से प्रेजेंट में जा रहा है, तो ये वाला जो पार्ट होता है ये हमारा किस में आएगा, प्रेजेंट के परफेक्ट में आएगा। तो राइट हो जाएगा हैज़ एस्केलेटेड, यानी यहाँ पे लास्ट 1 ईयर में वो क्या हो चुकी है, द कॉस्ट ऑफ लिविंग क्या हो चुकी है, एक्सकेलेटेड हो चुकी है। तो यहाँ पे हैज़ एस्केलेटेड राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक हो जाएगा, एस्केलेटेड से पहले हमें हैज़ यूज करना पड़ेगा। 24 क्या बात करें, just as I was entering the room the family was going for a party. जैसे ही मैंने एंटर किया था रूम में तो फैमिली वाले कहाँ जा रहे थे, पार्टी में जा रहे थे, ठीक है, या पार्टी में जा रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पार्टी में जाना और पार्टी के लिए नहीं जा रहे थे बल्कि पार्टी में जा रहे थे, तो यहाँ पे 4 यूज़ नहीं आएगा, क्या आएगा, 2 यूज़ करना। पार्टी में जाना और पार्टी के लिए जाना बहुत ही अलग, बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो जाता है। तो यहाँ पे पार्टी के लिए नहीं जा रहे, वो पार्टी में जा रहे थे, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा 4 नहीं बल्कि हमें क्या यूज़ करना है, 2 का। ऑप्शन नंबर 3 में मिस्टेक है, गोइंग टू अ पार्टी हमें राइट करना पड़ेगा।
25, the arm was so badly injured that he must have it amputated. Amputated मतलब कोई पार्ट बॉडी का अलग करना। जो आर्म था उसका वो बहुत ही बुरी तरह इंजर्ड था, इसलिए उसे इसे जो है एम्प्यूटेटेड यानी अलग करना ही चाहिए। तो मस्ट हैव का मतलब क्या हो गया, उसे करना ही चाहिए, ऐसा पॉसिबल नहीं है, उसका मन हो करना, ठीक है। तो बहुत बुरी तरह उसे इंजर्ड हुआ, जो उसका पार्ट आर्म था बहुत बुरी तरह इंजर्ड हो गया था, तो इसे इसे अपने पार्ट अपने इसे उसे अपने बॉडी से अलग करना चाहिए, ठीक है, करना करना चाहिए। तो यहाँ पे चाहिए का कोई सेंस नहीं है, बट हम या मस्ट हैव यूज़ नहीं करना पड़ेगा, मस्ट में तो कंडीशन हमारा हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम इसकी जगह यूज़ करते हैं ही हैड टू गेट, ठीक है, क्या यूज़ करना पड़ेगा, he had to get it amputated, ठीक है, he had to get it amputated यहाँ पे यूज़ कर, करना पड़ेगा, यानी राइट हो जाएगा। मस्ट हैव की जगह he had to get amputated, get it amputated, ठीक है। तो इसे उसे जो है इसे जो है बॉडी से अलग करना था, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी में मिस्टेक हो जाएगा, और कोई भी डाउट होता है इसमें तो इस चीज़ को एक बार देख लेना कि क्या इसमें एरर होगा, ठीक है। लेकिन बी पार्ट में एरर हो जाएगा, मस्ट हैव हमारा आना नहीं चाहिए, क्योंकि मस्ट हैव हम हंड्रेड परसेंट के लिए बोलेंगे कि उसे बिल्कुल जो है करना चाहिए था, बट उसे वो एक टाइप से क्या है बहुत ज़्यादा अगर वो बैडली इंजर्ड है तो उसे इसे बॉडी से अलग करना था, ठीक है। तो यहाँ पे मस्ट हैड हैव नहीं आएगा, बल्कि मस्ट हैव की जगह आप यूज़ कर सकते हो हैड टू गेट, ठीक है, had to get it amputated यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी में मिस्टेक है टोटल मिला के हमारा। बाकी इस चीज़ में थोड़ा डाउट होता है तो उस चीज़ को पूछ लेना ताकि मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर दूं नेक्स्ट वीडियो में इस चीज़ को। You need you need not tell a lie when the जज asked you where you were when the crime was committed. You need, तुम्हें जो है झूठ नहीं बोलना चाहिए था जब जज ने तुम्हें पूछा था कि तुम कहाँ थे जब जो क्राइम हुआ था। तो यहाँ पे you need not tell a lie, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए टेल यूज़ करा है तो यहाँ पे प्रेजेंट का वैसे फर्स्ट फॉर्म है, पास्ट की बात कर रहा है तो यहाँ पे सेंस के अकॉर्डिंग तुम्हें जो है झूठ नहीं बोलना चाहिए था। तो यहाँ पे यह यूज़ करना पड़ेगा फर्स्ट पार्ट में, क्या यूज़ करना पड़ेगा, यू नीड, ठीक है, you need not to have, ठीक है, टोल्ड अ लाई, ठीक है, यू नीड नॉट हैव, ठीक है, टू यूज नहीं करना, you need not have told a lie, ठीक है, यहाँ पे यूज करना पड़ेगा, तुम्हें झूठ नहीं बोलना चाहिए था। तो ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक है, सही कर लेना, you need not tell a lie की जगह you need not have told a lie right हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। ट्वेंटी सेवन क्या कहता है, ट्वेंटी सेवन कहता है read not to contradict, not to believe but to weigh and consider, ठीक है, read not to contradict, not to believe but weigh to consider.
इसका आंसर मुझे कमेंट में बताना है कि इसका आंसर क्या आएगा। सभी को इसका आंसर मुझे कमेंट करके बताना, इससे पता चलेगा कितने लोग कंटिन्यू वीडियो को देख रहे हैं, यहाँ तक कितनों ने वीडियो को देखा है। 27 का जो भी आंसर या कोई भी पार्ट, जिस भी पार्ट में एरर हो, चाहे वो इस वाले पार्ट में यानी but to weigh and consider में, या फिर नो एरर, या फिर नॉट टू बिलीव आएगा, या फिर रीड नॉट टू कंट्राडिक्ट आएगा, कौन से पार्ट में एरर है इसको कमेंट में मुझे आंसर करना है। 27 क्वेश्चन नंबर 27 का, बाकी सभी का मैं बता चुका हूँ error. 28, Africa is the second largest continent and it contain about one fifth of all the land of in the world. Africa जो है सेकंड यानी दूसरी सबसे बड़े कंटिनेंट है और ये, आ, वन फिफ्थ ऑफ द पूरे, आ, जो वर्ल्ड है उसका वन फोर्थ जो लैंड है इसके पास है, ठीक है, अफ्रीका के पास। तो यहाँ पे देखिए क्या आएगा, अफ्रीका की बात कर रहा है, अफ्रीका यानी कंट्री की बात कर रहा है, तो यहाँ पे क्या आएगा, इट कंटेन, कंटेन हमारा प्लूरल हो रहा है, ठीक है, अफ्रीका भी की बात करें यानी सिंगुलर हो गया, सिंगुलर हो गया तो कंटेन नहीं आएगा, क्या आएगा, कंटेंस आएगा। It contains about one fifth of all the land in the world. Option number B में मिस्टेक है, कंटेन की जगह कंटेंस यूज करना पड़ेगा क्योंकि अफ्रीका हमारा सिंगुलर है। वी हैड 29 बातें हैं, we had hardly, we had hardly reached the platform then the train come in, ठीक है, हम मुश्किल से ही पहुँचे थे प्लेन, ठीक है, कहाँ पे, प्लेटफॉर्म में, जब जो है ट्रेन आ गई थी। तो यहाँ पे हार्डली, हार्डली हमारा कंजक्शन है और हार्डली के साथ कंजक्शन का पेयर क्या आता है, व्हेन, ना कि देन आता है। बहुत ही सिंपल था, व्हेन नहीं क्या आएगा, देन, सॉरी देन नहीं क्या आएगा, व्हेन आएगा। हार्डली के साथ क्या यूज़ करते हैं, व्हेन, हार्डली और स्कार्सली। देन यूज करते हैं नो सूनर या सूनर के साथ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक है, देन की जगह यूज करना है व्हेन का। ट्वेंटी थर्टी, ठीक है, एरर नंबर थर्टी आज का। When no individual is responsible there are no sense of responsibility, बताना है 1 2 3 4 कौन से पार्ट में एरर है। Where no individual is responsible there are no sense of responsibility, no individual singular बता रहा है, देयर आर नो सेंस बता रहा है सिंगुलर, तो यहाँ पे आर नहीं आएगा, नो सेंस दोनों ही हमारे सिंगुलर है तो आर थ्री आएगा, आर की जगह में यूज करना पड़ेगा सिंगुलर और यानी क्या आएगा, इज आएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सेकंड में मिस्टेक है, there is no sense, no sense के अकॉर्डिंग हमारा ये चेंज हो जाएगा, आर की जगह इज आ जाएगा, सिंगुलर वर्ब आएगा, ठीक है, तो there is no sense of responsibility right हो जाएगा। 31, error number 31, I am not sure if he will come, ठीक है, if he will come, I am not sure if he will come, ठीक है, तो यहाँ पे बताना कौन से पार्ट में एरर है, तो 1 2 3 4 कौन से पार्ट में, बट यहाँ पे कोई एरर नहीं लगा रखा। आपको इस वाले क्वेश्चन में कोई एरर लग रहा है तो इस चीज़ को कमेंट में जरूर बताना कि एरर क्या है, बट मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे कोई एरर नहीं है, बिल्कुल सही है, होना चाहिए था। I am not sure if he will come, ठीक है।
Thirty two, error number thirty two, I felt privileged to recite a poem in an honour of my teacher at a recent school function. बताना वन टू थ्री फोर कौन से पार्ट में है। I felt privileged to recite a poem in an honour of my teacher at a recent school function, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक वर्ड आप सेकंड वाले पार्ट में देखोगे ऑनर, ऑनर हमारा क्या है, ऑनर हमारा अनकाउंटेबल हो गया। अनकाउंटेबल ऑनर हमारा कैसा है, अनकाउंटेबल है। जब अनकाउंटेबल है तो इसके साथ ए और एन यूज़ नहीं करना पड़ेगा, क्या यूज़ करना पड़ेगा कि डेफिनेट आर्टिकल आप द का यूज़ यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो राइट हो जाएगा I felt privilege to recite a poem in the honour, in the honour यहाँ पे राइट हो जाएगा, इन द ऑनर यहाँ पे राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी में सेकंड पार्ट में एरर है, ऑनर से पहले हमें आर्टिकल एन का यूज़ करना है, नहीं करना है, क्यों, रीजन क्या है, क्योंकि ऑनर हमारा अनकाउंटेबल है, इसके साथ आप डेफिनेट आर्टिकल द यूज़ कर सकते हो। एरर नंबर थर्टी थ्री क्या कहता है, it is now five year since I visit the Delhi. It is now five year, five years बीत चुके हैं, ठीक है। वो पा-, पाँच साल पहले की बात कर रहा है जब वो दिल्ली विजिट किया था उसने, तो यहाँ पे पास विजिट किया था, यहाँ पे विजिट क्या है, प्रेजेंट का है, बल्कि वो बात किसकी कर रहा है, पाँच साल बीत चुके हैं जब उसने दिल्ली विजिट किया था, पास्ट की बात कर रहा है। तो यहाँ पे विजिट की जगह क्या आ जाएगा, विजिटेड आएगा, और यहाँ से आप आर्टिकल दा भी यहाँ से हटा सकते हो, तो दिल्ली से पहले, तो यहाँ पे राइट हो जाएगा it is now five years since I visited Delhi, ठीक है। ऑप्शन नंबर थर्ड में मिस्टेक हो जाएगा। Thirty four, prisoners specially long term convict have to suffer most from emotional starvation, ठीक है, नो एरर। प्रिजनर्स स्पेशली किसकी बात कर रहा है, लॉन्ग टर्म कन्विक्ट, जो ज-, कैदी होते हैं जो लंबे टाइप, ठीक है, जिन्हें जो इन्हें उम्र कैद दिया जाता है, उन प्रिजनर की बात कर रहा है कि वो कैसे होते हैं, अ, इमोशनल स्टार्वेशन से क्या होते हैं, वो गुजरते हैं, यानी उन्हें सहना पड़ता है इमोशनल स्टार्वेशन यानी अत्याचार, या फिर आप कह सकते हो कि बहुत ज़्यादा, अ, टॉर्चर उन्हें सहना पड़ता है जो उम्र कैदी जो होते हैं, ठीक है, प्रिजनर्स में जो उम्र कैदी होते हैं। तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म कन्विक्ट नहीं आता है, उम्र कैद को बोलते हैं लाइफ टर्म कन्विक्ट, ठीक है। लॉन्ग टर्म कन्विक्ट की जगह करना पड़ेगा हमें लाइफ टाइम कन्विक्ट, यानी जो उम्र कैद होती है उसे कहते हैं लाइफ टाइम कन्विक्ट। और प्रिजनर यानी कन्विक्ट यानी उन उम्र कैदियों की बात कर रहा है, एक की बात नहीं कर रहा है, तो कन्विक्ट यहाँ पे यूज़ कर लेना, ठीक है। तो life time, life term convict, ठीक है, लाइफ टर्म कन्विक्ट्स यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है। यानी prisoner specially life time convicts यहाँ पे राइट करना पड़ेगा उम्र कैद की जगह, ऑप्शन नंबर वन में मिस्टेक हो जाएगा। Have to suffer most from emotional starvation, but long term convict नहीं होता है, ये गलत हो जाएगा। थर्टी फाइव में क्या है, error number thirty five, this is not a worth reading book so don't read it. बताना वन टू थ्री फोर कौन से पार्ट में एरर है। This is not a worth reading book so don't read it, ठीक है। बी पार्ट में आप देखोगे तो this is not a book यहाँ पे राइट आएगा, ठीक है, यानी बुक यहाँ पे इसके बाद आना चाहिए आर्टिकल ए के बाद, ठीक है। तो this is not a book worth reading अब हमारा राइट हो जाएगा, यानी सेंटेंस हमारा सही हो जाएगा। तो राइट है, ऑप्शन नंबर बी में मिस्टेक था, बुक हमें पहले लाना था, तो राइट हमें जो होगा this is not a book worth reading so don't read it, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू में मिस्टेक हो जाएगा।
एरर नंबर 36, कोई भी एरर में डाउट होता है, मैं वही कह रहा हूँ कि जो भी एरर में डाउट है उसे आप बोल सकते हैं या पूछ सकते हैं मुझसे कमेंट में, उस क्वेश्चन को टाइप कर लेना, क्योंकि वहाँ पे जो है वीडियो मेरे को बार-बार देखना पड़ता है। तो एक काम करना, आप उस क्वेश्चन को टाइप करना, जो भी क्वेश्चन में आपको मिस्टेक होता है, जो भी एरर में आपको मिस्टेक होता है, उस एरर को वहाँ पे टाइप करके मुझे बोल देना कि इस एरर में मिस्टेक है, समझ में नहीं आए, तो वहाँ पे मैं हो सकता है कि उस चीज़ को अच्छे से एक्सप्लेन कर दूँ और अच्छे से, या वहाँ पे आपको अच्छे से जो है समझ में आ जाए, ठीक है। तो वहाँ पे मैं कोशिश करूँगा कि यहीं पे आपको क्लियर हो जाए, तो इस हिसाब से ही मैंने यहाँ पे बताया है, लेकिन फिर भी डाउट होता है तो उस चीज़ को वहाँ पे पूछ सकते हो आप। 36 हमारा एरर नंबर 36 क्या कहता है, the beautiful young girl jump in the river in a state of depression. The beautiful young girl, ठीक है, वो क्या थी, उसने रिवर में जंप किया, कैसे, जब वो डिप्रेशन वाली कंडीशन में थी, तो यहाँ पे रिवर में जंप किया होगा तो वो कैसे होगी, मोशन को बताएगा, ठीक है, मोशन को बताएगा, तो मोशन को बताएगा तो यहाँ पे क्या आएगा, इन द रिवर नहीं आएगा, क्या आएगा, उसके लिए हम यूज़ करते हैं into the river. Option number B में मिस्टेक है, jumped into the river right हो जाएगा, ठीक है। 37 एरर नंबर 36, the tree is losing its leaves, जो पेड़ है वो क्या कर रहा है, अपने पत्ते खो रहा है, कोई मिस्टेक नहीं है और नो एरर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। 38 एरर नंबर 38 क्या कहता है हमारा आज का, 38 कहता है कि they decided to consult a marriage guidance counsellor. उन्हें डिसाइड किया, ठीक है, उन्होंने डिसाइड किया कंसल्ट करने का मैरिज गाइडेंस काउंसलर से, कोई मिस्टेक नहीं लग रहा, दे डिसाइडेड टू कंसल्ट करना चाहिए, उन्हें डिसाइड किया कंसल्ट करने का मैरिज गाइडेंस काउंसलर से, तो no error option number 4 right हो जाएगा। 39 क्या कहता है, I saw two deers in the woods, ठीक है, वुड्स क्या, देखिए वुड्स मतलब होता है जंगल, आई शॉ मैंने देखे दो डियर्स, ठीक है, दो हिरन कहाँ पे, जंगल में, तो यहाँ पे डियर हमारा जो वर्ड होता है डियर, वो हमारा होता है राइट, हमारा दोनों सेंस में हमारा सेम रहता है डियर, यानी इसमें हम एस आई एस ऐड नहीं करते हैं, यानी डियर्स कभी नहीं होता, ये चीज़ आप नोटिस कर लो कि डियर्स कभी नहीं होता, डियर आप कह सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से एस हट जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड में, टू डियर यहाँ पे राइट हो जाएगा। आज का लास्ट हमारा error number 40, I enjoy jogging and I enjoy playing the piano, option number 1 2 3 4, कौन से पार्ट में मिस्टेक है, I enjoy jogging and I enjoying playing the piano, यहाँ पे देख रहे होगे I enjoy यहाँ भी यूज़ करा है, एंड के बाद भी I enjoy, तो ये वाला गलत हो जाएगा, यानी I enjoy jogging and playing right हो जाएगा, ठीक है, द पियानो, तो राइट हो, यानी आई ऑप्शन नंबर बी में मिस्टेक था, I enjoy को पूरी तरह से हटा दो, बाकी सेंटेंस हमारा राइट हो जाएगा, I enjoy jogging and playing the piano, ठीक है। बाकी इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि टेलीग्राम को आप जरूर ज्वाइन करना, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप इस कोई भी नया हो, अगर वीडियो अच्छी होती है तो और वीडियो भी आप जरूर देखिए, प्लेलिस्ट में जाके सभी वीडियो सभी टॉपिक के ऊपर मैं बना रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देने की, और ज़्यादा से ज़्यादा आगे मैं कोशिश करूँगा मैराथन वाली वीडियो ज़्यादा बनाऊँ, यानी लॉन्ग, लॉन्ग वाली जो वीडियो है, लंबी वीडियो मैं ज़्यादा बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, बट सपोर्ट आपका चाहिए पूरा, यानी हर एक वीडियो को आपको पूरा देखना है, चाहे आप ठीक है। इंपॉर्टेंट मेरे लिए यही है कि वीडियो आप देखते हो या नहीं देखते हो, ठीक है, क्योंकि वीडियो में इतनी मेहनत से बनाता हूँ, आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप वीडियो को पूरा देखें लास्ट तक देखिए। उसके बाद जो भी क्वेश्चन मैं उसमें पूछता हूँ उसका आपको कमेंट करके बताना होता है। उसके बाद मैं वहाँ पे बता दूंगा कि वो आपका राइट है या रॉन्ग है, लेकिन आप कमेंट करना आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये चीज़ मुझे बताता है कि आप वीडियो सीरियस होकर देख रहे हैं या आप में से कितनों ने वीडियो को देखा, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट आप सबको, बाकी धन्यवाद आपका इतना सपोर्ट करते हो, इसी तरह कंटिन्यू करते रहिए आपका, धन्यवाद।